सब्सक्राइब के साथ हम आपके लेकर रहा है बहुत ही सुन्दर नेट का नेक डिजाइन इसको आप कुर्तियों ब्लाउज किसी के लिए भी ट्राई कर सकते हो बहुत अच्छा है वीडियो मैं बहुत अच्छे से बताने की कोशिश भी करूंगी तो चलिए वीडियो करते है पिले शुरूर सुलिए नेट लिया है बहूत सुन्दर देखे इस पर अच्छा लगता है मार्केट कोफी ट्रेन है है यह है कूर्ति ihan कट करकर रखी हुई है को अगर आप इस कूर्ती की कटिंग में सीखना चाहते हैं तो उसके विले भी वीडियो में चलबर डाला हुआ है प्लीज आप चेक जूरू कीजेगा तो सबसे पहले इस design को बनाने के लिए हमने जो कूर्ती वाला portion कट करके रखा हुआ था इसको सबसे पहले लेंगे हम इसमें हमें जो design डालना है जितने में net डालना है उसको part को अलग कर लेंगे यहां से हम मार्क करेंगे 8 इंच पर 8 इंच पर यहां से मार्क करेंगे यह डिपेंड करता है आपने की गहराई कितना लखना चाहते हो इसके बाद हम निशान लगाएंगे हाँ 1.5 इंच पर इस निशान से होता हुआ और जो हमने 8 इंच पर लगा था वहाँ तक हमैं एक खलका कारल डाल लेना यहांसे यहां तक तो देखिआ करफ़ gj dov's जो होगा ऊपर से थोड़ा सा उठा हुआ होगा où आ ऋपर की तरफ और जहां यह वाला पॉर्शन है इसमें थोड़ा डाउन चला जाएगा तो जहां से भी हमने निशान लगा है हैं से हमें कट कर लेना है इसको हम आपको ओपन करके दिखा दे हैं किस तरह की शेप आएगी है यह वाला हमारा अपर वाला पार्ट रहे जाएगा और यह वहार होगा लोवर वाला पार्ट आप देखे जो लोवर पार्ट है उसको बनाने के लिए हमें एक पट्टी चाहिए होगी ताकि इसमें लगा कर हम सील सकें तो उसकी कटिंग कर लेते हैं यहां मैंने यहां इस वाले पोशन में इसको लगाएंगे तो यह मैंने चार इंच चोड़ी पट्टी लिए है इसकी लंबाय जितनी हमारी जो ब्रेस्ट की चोड़ाई थी यहां इतनी ही रखनी है कुर्टी को फोल्ड कर लेंगे और जो हमारी पट्टी हमने ली थी उसको भी हमें फोल्ड कर लेना है ध्यान रखेगा दोनों की ही जो हमारी क्लोज वाले साइड है एक तरफ होनी चाहिए इसको सेट करेंगे और जो हमने राउंड शे पहले डाली थी वहीं से इसको भी cut कर देंगे तो इस stitching के time इसको लगाना हमें काफी आसान हो जाएगा एक्स्टा को cut करते चलेंगे अब इस part की cutting तो हमारी हो गई है अब जो net वाला portion है उसकी cutting हमें करनी है तो देखी जो हमने ऊपर जो हमारा cutting के बाद बचा था उसको आपको इस तरह से fold कर लेना है इसके साथ जो net है आपका उसको भी इस तरह से fold कर लेना है और दोनों की close वाली side एक तरफ होनी चाहिए इस साथ का ध्यान रखिएगा प्लीज देखे इस तरह से इसके उपर हम रखेंगे इसको उपर हम छोड़ देंगे gap क्योंकि जो नीचे हावाला हम round shape डाली थी उसमें हमारा जो net है वो थोड़ा stitching में जाएगा तो इसलिए हम इसको half inch या 0.75 inch extra ले लेंगे अब जहां से भी हमारी shape थी सेम उसी में हम आपको cut कर लेना है है ना बहुत आसा देखिए उपर या नीचे कहीं से भी extra हो जाएगा यह आप देखिए जो यह net है इसमें हमें बोटनेक shape भी बनानी है तो बोटनेक के लिए साड़े 4 inch पर या मार्क करेंगे यहां मार्क करेंगे हम 4 या फिर 4.5 पर जितना भी ले सकते हैं आप बोटनेक में लगबग 4 के करीब में यहां पर ले रही हूँ अब यहां हम shape डाल देते हैं अब जहां से हमने shape डाली है उसके उपसे में cut कर लेना है तो यह हमारी बोटनेक की shape हो जाएगी फेंस द्यान रखेगा जो यह net है बहुत निच्चे तक हमें नहीं लगाना होता इतने portion में हम लगा सकते हैं इसको ज्यादा बड़ा मत लीजेगा अब देखिए यह हमारा complete दोनों ही upper और lower part अब जो पट्टी हमने काटी थी कट करके रखी थी इसको इस तरह से रखनेला है जाने के गए सीधी साइड रखी हुई है जो कूर्ता है उसकी सीधी साइड रखेंगे और यहां से सिलाई कर लेंगे गाइट जो हमारे इस तरह के नेट वायर फैब्रिक होते हैं या फिर कूर्तिया होती है जातर वह हम डार्क क्रय में ही प्रीफर करते हैं तो इसके लिए माफी चाहूंगी साइड आपको अच्छे से स्टीचिंग के टाइम शोन नहीं हो रहा है पर मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही हूं आप लोगों को स्टैप बाई स्टैप बताने की कि यह वाले स्टीचिंग हम कंप्लीट कर लेंगे उसके बाद इसके अंदर हमें छोटे छोटे कट लगाने होंगे देखे यहां इससे आपको जो शेप है वह अच्छे से निकल कर आएगी आप कोई भी नेक बनाओ तो यह कट आप ज़रूर लगाएगा उससे आपकी से बह अब हमारे नेक को देखिए जो हमें पट्टी लगाये थी इस तरह से इसको पलट देंगे और अच्छे से इसको नाकुन की मदद से प्रैस की मदद से बाहर की तरफ निकाल लेंगे और इसके उपर से हमें बड़े पैरवाली स्लाइए करनी है यह स्लाइए हमें बाद में निकाल देनी है तो देखे कितनी फिनिशिंग और खुबसूरती के साथ हमने इसको बिना किसी पेस्टिंग कर लिया है आप जो नेट है उसको हमें टैच करना है तो सबसे पहले कोर्नर है उसको कोर्नर की नीचे लगाएंगे और यहां पर एक निडल की मदद से फिक्स कर देंगे और जो साइड वाला पोर्शन है सभी में हाफ इंड जितना आमने एक्स्टा लिया था उतना आपको अच्छी फिनिशिंग आएगी इस नीडल को रिमूव कर देंगे तो इस तरह से हम दो लास्ट एंड है वहां तक इसको स्टेच कर लेंगे यह देखिए यह हमारा हो चुका है देखिए मैंने बिल्कुल अच्छे से जो नेट है उसको दबाया हुआ है स्टेचिंग में आप भी अच्छे से इसको दबाना नहीं तो यह आपका निकल भी सकता है फ्रेंड्स अब हमें रेडी करना है बोटने को तो उसके लिए आपको उरे पट्टी लेनी होगी करीबन डेड इंच इसकी चोड़ाई यहां पर है इसको आपको फोल्ड करना है और देखिए उर्टी साइड हम इसको लगाएंगे ताकि महारी सीधी सरफ यह निकल कर आए यहां से आपको इसको स्टिच कर लेना है कम्प्लीट में यहां पर रखेंगे और लगबग टू पॉइंट्स का माजन डालते हुए हम इसको स्टिच कर लेंगे फ्रेंड्स आप अगर कोई भी ड्रेस चीखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर जरूर विजिट कीजेगा एक बार जरूर चेक कीगे सभी वीडियो को क्योंकि बहुत अच्छे से मैंने सभी ड्रेस बहुत साइड ड्रेस जो हैं डाली हुई है उरे पट्टी को हम कम्प नीचे वाले पार्ट में कट लगा थे छोटे छोटे बिल्कुल बिल्कुल छोटे कट लगाने हैं ध्यान रखेगा जो स्टीचिंग है वो कटने होने चाहिए यहां भी हम ऐसे इसे कट लगा देंगे अब नेक्स्ट हमें इसको दूसरी तरफ पलट देना है यह मारा उल्टा वाला साइड था अब यह हमारा गया है सीधा वाला साइड अब इसको से मोडेंगे और यहां बिल्कुल कोर्नर से होते हुए आपको सिलाई लगा देनी है कोर्नर से लगाएंगे तभी आपकी इसमें फिनिशिंग अच्छी दिरिखेगी रेडिंग मेट से भी बैटर ये डिजाइन आपका बनकर तयार होगा यकीन कीजिए बिल्कुल सिंपल सोबर है किसी भी अन्य मेटरेल का हमने यूज नहीं किया है इसमें देन फाइनली हमारा नेख हो जुकर रेडि आप देख सेक्ट हो सिंपल सोबर कितना ब्यूटिफुल लग रहा है ये आप किसी भी कुर्ती के लिए ब्लाउस के लिए इसको ट्राय जरूर कीजिएगा और मुझे कोई दिक्कत है तो कमेंड कीजिएगा हमेशे आपके लिए मैं हाजे रहती हूँ आपको कोई भी प्रोब्लम आती है स्टीचिंग के लिए जुरूर कमेंड कीजिए आपके हर कमेंड का रिप्लाई आपको मिलेगा तो वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा फ्रेंड्स और ऐसे हमासाथ बने रहिए अगली वीड वीडियो में नए कंटेंड के साथ इंस्टागाम पर भी आपके फूलो कर सकते हो हमारे इंस्टाग्राम आइडी है मैं 36033 लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो फ्रेंड्स बाबाई टेक क्यों